उत्तर प्रदेश को हिलाकर रख देने वाले बुलंदशहर गैंगरेप मामले की गूंज आज संसद में भी सुनाई दी। बुलंदशहर से बीजेपी सांसद भोला सिंह ने लोकसभा में इस मुद्दे को उठाया। उन्होंने राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह खराब है। साथ ही उन्होंने मामले में सी बी आई जांच की मांग की है। वहीं अन्य दलों के सदस्यों ने भी गैंगरेप की निंदा की। दूसरी तरफ बी एस पी सुप्रीमो मायावती ने भी अखिलेश सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि UP में जंगल राज है। उन्होंने कहा कि अगर आप सरकार संभाल नहीं पा रहे तो इस्तीफा दे दे। वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य ने भी अखिलेश सरकार से इस्तीफे की मांग की है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जंगल राज अपनी चरम सीमा पर पहुंच चुका है, अपराधियों के हौसले बुलंद है और असुरक्षा का माहौल है, कानून व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त हो चुकी है। दूसरी तरफ पुलिस ने इस मामले में पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, वहीं पंद्रह लोगों को हिरासत में लिया गया है। इससे पहले मुख्यमंत्री AKHILESH YADAV ने चौबीस घंटे के अंदर सभी आरोपियों को गिरफ्तार करने की मोहलत दी थी। घटना के बाद आलोचना झेल रही सरकार ने अपने बड़े अधिकारियों पर गाज गिराते हुए बुलंदशहर के S S P, S P city, C O और दो इंस्पेक्टरों को सस्पेंड कर दिया है। आपको बता दें कि एन एच इक्यानवे पर मां और बेटी से गैंगरेप किया गया था। घटना शुक्रवार देर रात कोतवाली देहात इलाके में हुई थी। बताया जा रहा है कि महिला का परिवार शाहजहांपुर से नोएडा जा रहा था। उसी दौरान रास्ते में डकैतों ने उनकी कार को रोककर परिवार के लोगों को बंधक बना लिया। इसके बाद उन्हें लूटा गया, मां बेटी से गैंगरेप किया गया। इस मामले में पीड़ित के पति की मांग है कि दोषियों को जल्द से जल्द सजा दी जाए और अगर ऐसा नहीं होता तो वह तीन महीने के अंदर आत्महत्या कर लेंगे। वहीं डी आई जी ने आश्वासन दिया है कि आज सभी गुनाहगारों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वैसे इस मामले में पुलिस की लापरवाही भी सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि वारदात के दौरान पीड़ितों ने पुलिस को फोन पर सूचना दी थी, लेकिन उन्हें कोई मदद नहीं मिली। ऐसे में सवाल ये उठता है कि पीड़ित जाए तो जाए कहाँ। देखते रहिए D B live.